हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. N P E G E L यानी कि नेशनल प्रोग्राम किसके लिए, फॉर education, किसकी, गर्ल्स की, एट एलिमेंट्री लेवल। सो ये एक प्रोग्राम शुरू किया गया था, इस प्रोग्राम के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। एटलीस्ट आपको फुल फॉर्म पता हो, इसका एक बेसिक सा आइडिया हो, जैसे आपको एक पूरा हिस्टोरिकल एस्पेक्ट में बेसिक सा आइडिया होता है ना कि प्री इंडिपेंडेंस कौन से कमीशन थे, बाद में कौन से कमीशन आए, क्या क्या प्रोग्राम्स इंपॉर्टेंट हैं। सो, उनमें एक नाम ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर आपने लास्ट दो लेक्चर्स जो अपलोड किए थे मैंने वो देखे होंगे, जिसमें कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय था और दूसरा आपका सामख्य, महिला सामख्य एम एस, ठीक है, ये था। सो, आपको ये लग सकता है कि सेम सेम सी बातें हो रही हैं, गर्ल्स education के ऊपर बातें हो रही हैं। सो, वो चीज़ मत सोचिए कि सेम सेम सी हैं, बट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एन आई ओ एस के मटीरियल में भी मेंशन है। स्पेसिफिकली जब गर्ल्स की या जो आपकी इंक्लूसिव education की बात आती है तो इंक्लूजन में डेफिनेटली गर्ल्स या वो भी एक वल्नरेबल ग्रुप की तरह मानी जाती है, तो वो भी उसके अंदर इंक्लूडेड रहती हैं। सो, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, आपको फुल फॉर्म पता हो, उसके बारे में एक बेसिक सी नॉलेज हो, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। So this is presented by me Ravina. Videos informative लगी तो InculcateLearning को लाइक शेयर सब्सक्राइब जो है आप कर सकते हैं, it's absolutely free. So इसका अगर बैकग्राउंड की बात करें तो दो हज़ार तीन में, जुलाई दो हज़ार तीन में ये प्रोग्राम जो है वो लॉन्च किया गया था। एक नया प्रोग्राम, मतलब बेसिकली नया ही इसलिए क्योंकि इससे जस्ट पहले दो हज़ार एक में हमने सर्व शिक्षा अभियान की बात की थी। सो, उसी में एक अमेंडमेंट थोड़ा सा करके एक स्कीम की तरह, मतलब सर्व शिक्षा अभियान में भी ऑब्वियसली बात हुई है, लेकिन गर्ल्स education की बहुत ज्यादा बात नहीं हुई और सिर्फ गर्ल्स education पे फोकस नहीं हुआ है, इसलिए हम स्पेसिफिकली गर्ल्स की education पे फोकस करने के लिए N P E G E L जो है वो लेके आते हैं, ठीक है जी। किस लिए है? एडिशनल कंपोनेंट्स, यानी जो सर्व शिक्षा अभियान में मेंशन है ना, उसके साथ साथ और कुछ एक चीजें ऐड करने के लिए कहाँ पे, गर्ल्स के education में एलिमेंट्री लेवल पे, ठीक है। सो N P E G E L जो है वो एक पार्ट रहेगा किसका, सर्व शिक्षा अभियान का, और उसी के मतलब एक बड़ा अम्ब्रेला या उसी के एम्बिट के अंडर जो है इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, लेकिन एक अपनी डिस्टिंक्ट आइडेंटिटी इस प्रोग्राम की होगी और शायद इसीलिए हम इस प्रोग्राम को अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है जी। तो ये जो स्कीम थी अपनी सर्व शिक्षा अभियान, वो शुरू की गई थी दो हज़ार एक दो में। ऑब्जेक्टिव क्या था, Universalisation of elementary education. So उसी में एक अटेम्प्ट था बेसिकली ये कि आप जो है इंप्रूव करेंगे ह्यूमन कैपेबिलिटीज सभी बच्चों की, इंक्लूडिंग गर्ल चाइल्ड। सो वो इंक्लूडिंग गर्ल चाइल्ड था, लेकिन प्रॉपरली, क्योंकि वो है ना कि सब बच्चों पे आप फोकस कर रही हैं तो सिर्फ गर्ल चाइल्ड पे तो फोकस ज्यादा रहेगा नहीं। सो सर्व शिक्षा अभियान जो है उसकी भी कुछ एक लिमिटेशंस रहेंगी ना, वो भी लिमिटेड रहेगा, चाहे फाइनेंशियल लेवल पे हो या बाकी चीजों के लेवल पे। सो वो एक लिमिटेशन तो वहां रहेगी, इसलिए हम जो है किसके साथ आते हैं, N P E G E L लेके आते हैं। और ये जो है किस लिए था, ये अंडर प्रिविलेज्ड या फिर जो डिसएडवांटेज्ड गर्ल्स हैं या डिसएडवांटेज लेवल पे जो गर्ल्स हैं, कौन सी क्लास की, क्लास फर्स्ट से लेके एट्थ तक, क्योंकि फर्स्ट टू एट्थ जो है वो हमारी किस में आ जाती है, एलिमेंट्री education में आ जाती है। ऑल्दो अब हमने टर्मिनोलॉजी जो है वो अपनी चेंज कर दी है, एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी हम ले आए हैं और उसके अंदर अलग से हमारी चार स्टेजेस हैं, उन स्टेजेस में हमने ई सी सी ई को भी इंक्लूड कर दिया है, राइट। तो ये सारी चीजें होने के बाद अब एक एलिमेंट्री वर्ड हम ज्यादा यूज नहीं करते, बट स्टिल एलिमेंट्री education अभी भी वही छह से चौदह साल की एज जो है ना, वहां पे जो हम education प्रोवाइड करते हैं तो वो एक तरीके से अप टू एट्थ क्लास हो जाती है। ओके, सो ये भी अप टू एट्थ है, फर्स्ट टू एट्थ आप याद रखिए। अगर याद ना भी रहे तो बाय डिफॉल्ट एटलीस्ट जब फ्री education या कुछ अच्छी बात हो रही है तो वो एटलीस्ट फोर्टीन एज तक और एक एलिमेंट्री लेवल तक तो हो ही रही है बात। ओके, सो ये फर्स्ट टू एट्थ एक सेपरेट और एक जेंडर कंपोनेंट की को मद्देनजर रखते हुए कि हाँ ठीक है गर्ल्स education की बात हो रही है तो सर्व शिक्षा अभियान के अंडर इसको चालू किया गया। ओके, जो जेंडर कंपोनेंट है वो नेसेसरी है क्या अचीव करने के लिए, universalisation of elementary education for girls specifically in educationally backward areas. Okay, so implementation के एरियाज कौन से होंगे, कहाँ कहाँ इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा? सबसे पहले तो जो एजुकेशनली बैकवर्ड ब्लॉक्स हैं वहां पे इसको लागू किया जाएगा, जहां पे जो लेवल है रूरल फीमेल लिटरेसी का वो नेशनल एवरेज से कम है, जेंडर गैप जो है वो नेशनल एवरेज से ज्यादा है। अगर आपको ध्यान हो हमने ऐसे ही एरियाज में कस्तूरबा बाई जो है गांधी बालिका विद्यालय भी शुरू किए हुए हैं, राइट। अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान हो तो वहां पे भी यही था कि एजुकेशनली बैकवर्ड ब्लॉक हम किसको बोल रहे हैं, रूरल फीमेल लिटरेसी। वहां पे बस हम ये बोल रहे थे कि जिन ब्लॉक्स में फीमेल लिटरेसी जो है वो नेशनल एवरेज से कम हो, यहाँ पे हमने स्पेसिफिकली थोड़ा सा रूरल वर्ड जो है वो मेंशन कर दिया है। जो भी ब्लॉक्स हैं, ऑल्सो जो ब्लॉक्स हैं थर्टीन डिस्ट्रिक्ट्स में, किसके, जम्मू एंड कश्मीर के, जो क्वालिफाई करते हैं इस डेफिनेशन को, और जो कि बेशक उन्नीस सौ इक्यानवे के सेंसस में जो है वो कवर नहीं किए गए थे, बट उनको भी आप इंक्लूड करेंगे इसमें। ओके जी। दूसरा है वो ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट के जहां पे एटलीस्ट फाइव परसेंट जो है वो एस सी एस टी की पॉपुलेशन हो और जो S C S T female literacy है वो टेन परसेंट से कम हो। ओके, तो वहां पे भी उन ब्लॉक में भी उन तहसील में भी ये प्रोग्राम जो है वो लागू किया जाएगा और अर्बन स्लम के कुछ एक सिलेक्टेड जगह पे ये लागू किया जाएगा। तो हम ये नहीं बोल सकते कि जैसे कस्तूरबा कस्तूरबा जो है गांधी बालिका विद्यालय थे, वहां पे हमने स्पेसिफिकली नहीं बोला था कि रूरल और अर्बन, वहां पे हम स्पेसिफिकली ये जा रहे थे कि एजुकेशनली बैकवर्ड ब्लॉक्स होने चाहिए। ओके, जहां पे फीमेल लिटरेसी जो है वो लेस देन नेशनल एवरेज है और जो अपना जेंडर गैप है वो अबव एवरेज है, सो वो वहां पे हम लागू कर रहे थे। बट जो स्पेसिफिकली ये स्कीम है इसमें अर्बन एरियाज में सिलेक्टेड अर्बन स्लम्स ही इंक्लूडेड रहेंगे। डाटा कहां से लिया जाएगा? डाटा लिया जाएगा दो हज़ार एक के सेंसस से, क्योंकि ये जुलाई दो हज़ार तीन में लॉन्च हुई है स्कीम, तो हम दो हज़ार एक के सेंसस के हिसाब से जाएंगे। और तो वो ए बी सी यानी जो अपने एजुकेशनली बैकवर्ड ब्लॉक्स हैं, ब्लॉक ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, या फिर जो सिलेक्टेड अर्बन स्लम है, वो हम उस सेंसस के बेसिस पे डिसाइड करेंगे। ओके, अब स्टेट जो है जैसे ही दो हज़ार एक का सेंसस आ जाएगा उसके हिसाब से अगर आपको लगता है कि कुछ एक और जगह या कुछ एक और ब्लॉक्स जो है वो ऐड किए जाने चाहिए, या ये वाले ब्लॉक में इतने एजुकेशनली बैकवर्ड लोग नहीं हैं, तो आप दूसरे ब्लॉक को भी उसमें चेंज कर सकते हैं। तो ये कॉम्पिटेंसी किसके पास रहेगी? स्टेट के पास रहेगी। ओके, प्रॉपर स्ट्रेटेजी क्या रहेगी, हम करेंगे क्या? हमने ये देख लिया कि हम मेजर पर्पस क्या है हमारा, हमें गर्ल्स education पे फोकस करना है एलिमेंट्री लेवल पे, और दूसरा हमने ये देख लिया कि कहाँ कहाँ फोकस करना है। अब कैसे, क्या चीजें रहेंगी, तो वो स्ट्रेटेजी में आ जाएगा। सो गर्ल्स education की मोबिलाइजेशन जो है including community, teachers, N G Os, so ये एक पूरा का पूरा जो है वो प्रोसेस ओरिएंटेड प्रोग्राम जो है रहेगा, ठीक है, जहां पर हमें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, लोकल पार्टिसिपेशन, ये सारी चीजों की आवश्यकता पड़ेगी। दूसरा है जो बास्केट ऑफ कंपोनेंट्स हैं जो प्रोवाइड किए जाएंगे इस स्कीम में, all blocks would not take up all activities. तो जितनी भी चीजें यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे ब्लॉक्स हो गए, तो अब जितनी भी एक्टिविटीज हम मेंशन करेंगे सारी एक्टिविटीज जरूरी नहीं है हर एक ब्लॉक में फॉलो अप हो रही हो, क्योंकि वो डिपेंड करेगा उस ब्लॉक की कंडीशन के ऊपर कि उस कंडीशन में स्पेसिफिकली आप किस उस ब्लॉक में किस चीज पे टारगेट कर रहे हैं। हो सकता है आपके पर्टिकुलर ब्लॉक में ड्रॉप आउट ज्यादा हो गर्ल्स के, सो आपको ड्रॉप आउट पे फोकस करना है कि वो क्यों हो रहा है और कैसे बेटर किया जा सकता है। हो सकता है आपके ब्लॉक में कंपैरेटिवली फिर भी जो है मतलब आउट ऑफ स्कूल गर्ल्स हों, सो ओवरऑल आप ध्यान रखिए कि अपने ब्लॉक के हिसाब से इस प्रोजेक्ट को आप क्या कर रहे हैं, इंप्लीमेंट कर रहे हैं। सो मेजरली स्पेसिफिक टारगेट क्या रहेगा इनका, इनका ये ध्यान रखेंगे आउट ऑफ स्कूल गर्ल्स का, ड्रॉप आउट गर्ल्स का, या फिर एवरेज आएगा ये average on an average girls जो कि कंप्लीट नहीं कर पाई हैं अपनी एलिमेंट्री education, या वर्किंग गर्ल्स हैं, या मार्जिनलाइज्ड सोशल ग्रुप से गर्ल्स हैं, सो गर्ल्स जिनकी अटेंडेंस कम है या उनका अचीवमेंट का लेवल कम है। ओके, तो ये स्पेसिफिकली इन चीजों के ऊपर टारगेट करेंगे। Then further अगर बात करें तो हमें मटेरियल डेवलप करना है, तो हमने क्या किया, पहले तो हमने सब लोगों को इंक्लूड किया, कम्युनिटी को इंक्लूड किया, टीचर्स को, एनजीओज को, सबको इंक्लूड किया। ओके, दूसरा हमने स्पेसिफिक टारगेट सेट कर दिया कि हमें इन इन चीजों पे फोकस करना है। तीसरा अब हमें मटेरियल डेवलप करना है, चाहे वो टीचिंग लर्निंग मटेरियल हो, सीडीज हो, फिल्म हो या और मटेरियल हो, जो कि आपको हेल्प करे, ठीक है, कोई भी जो बुकलेट है, चीजें हैं, उनको रिव्यू करने में, डेवलप करने में, सो आप बेटर तरीके से सारी चीजें प्रिपेयर कर पाए, एक रीडिंग मटेरियल बेटर तरीके से गर्ल्स के लिए अलग से हो, ओके, जो कि सपोर्ट करे उनके, मतलब जो गर्ल्स education में जो है चीजें हैं वहां पे जाके ये मटेरियल सपोर्ट करें। ओके, ये स्ट्रेटेजी का पार्ट रहेगा। मेजर ऑब्जेक्टिव्स क्या है? ऑल्दो हम ऑब्जेक्टिव्स मेजर तो यही रहेगा कि हमें जो है लड़कियों की education बेटर बनानी है, लड़कियों के हालात बेटर बनाने हैं, बट अगर फिर भी हम लाइन टू लाइन जाएं तो यहाँ पे एक सिग्निफिकेंट, हमें पता है कि एक सिग्निफिकेंट जेंडर गैप हमें देखने को मिलता है एलिमेंट्री लेवल के ऊपर, जो कि मोर एक्यूट वो जो है एक्यूट हो जाता है, यानी वो जेंडर गैप और ज्यादा हो जाता है कहाँ पे, ये आपका से शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब की गर्ल्स की जब बात आती है, for whom the gender gap is almost thirty percent at primary level और twenty six percent gender gap है अपर प्राइमरी लेवल पे। तो जो रिडक्शन है जेंडर गैप का हैज now plateaued, यानी जब अब जो ये जेंडर गैप है ना ये इससे कम होना बंद हो गया है। यानी वो होता है ना जैसे एक लर्निंग का प्लेट्यू नहीं पढ़ते हम, तो वो प्लेट्यू सा आ गया है कि वो चीज ना अब कांस्टेंट जा रही है कि हम कुछ भी करके ये जो गैप है ना इसको कम नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। सो फर्दर रिडक्शन जो है उसके लिए हमें कंसंट्रेट, मतलब वो होता है ना फोकस करना पड़ेगा किसी चीज के ऊपर। तो हमारा जो फोकस जो है वो बहुत बढ़िया होना चाहिए ताकि हम इन ग्रुप्स तक पहुंच पाए जो लड़कियां बची हुई हैं पढ़ने से। ओके, सो ये नेसेसरी है कि कुछ एक इंटरवेंशंस जो हैं वो इंक्लूड किए जाएं स्पेसिफिकली गर्ल चिल्ड्रन की जो नीड्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए। ओके, सो ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा, हमें डेवलप करनी है और फैसिलिटी को प्रमोट करना है टू प्रोवाइड एक्सेस। तो सबसे पहले एक्सेस, then retention. ये हमने यूनिवर्सलाइजेशन में भी सेम स्टेप्स की बात की थी, यहाँ पर भी सेम रहेगी कि आप कैसे वहां उनको education की एक्सेस प्रोवाइड कर सकते हैं। Then वो एक्सेस होने के बाद वो रिटेन करें, अपनी education पूरी करें और ग्रेटर पार्टिसिपेशन हो वुमेन और गर्ल्स का education के फील्ड में। दूसरा रहेगा कि आप क्वालिटी ऑफ education को इंप्रूव करना चाह रहे हैं बहुत सारे वेरियस इंटरवेंशंस के थ्रू, और आप स्ट्रेस किसके ऊपर डाल रहे हैं, गर्ल education की क्वालिटी के ऊपर, उनकी एम्पावरमेंट के लिए। ओके, अब फोकस किस पे रहेगा, फोकस रहेगा स्ट्रेंथन करनी है कैपेसिटी किसकी, नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे, district institutions, organisations for planning. Basically अगर हम इनको स्ट्रेंथन करेंगे, गर्ल education को बेटर तरीके से इवेल्युएट करेंगे, एक डायनामिक मैनेजमेंट स्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट करेंगे, सो हम ये जो चैलेंजेस है ना गर्ल education के, उनके प्रति बेटर तरीके से रिस्पॉन्ड कर पाएंगे। तो हमें इन सारी चीजों को और इनकी कैपेसिटी को स्ट्रेंथन करना है। To develop innovative gender sensitization training programs, तो हमें, क्योंकि वो है ना जेंडर सेंसिटिव लोगों को बनाना पड़ेगा ना पहले। आप गर्ल education का झंडा लेके घूम रहे हैं और किसी को परवाह ही नहीं है उस चीज की, because they are not gender sensitive, उनको फर्क ही नहीं पड़ रहा है उस चीज से, तो वो गलत हो जाएगा। तो आपको इनोवेटिव जेंडर सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम जो है वो ऑर्गेनाइज करने हैं टीचर्स के लिए, एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए, क्योंकि अगर वो लोग अवेयर होंगे तो फिर वो फर्दर अवेयर कर पाएंगे और तब जाके जो है ये जो जेंडर के बेसिस पे डिस्पैरिटीज हैं, बायसनेस है, वो हम कम कर पाएंगे। ओके, एक नेटवर्किंग इनिशिएट करनी है हमें अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के बीच में, ताकि वो इन पर्टिकुलर चीजों के ऊपर रिसर्च करें, चीजों को एक्सटेंड करें और जो भी इंफॉर्मेशन है उसको डिसेमिनेट करें, यानी कि आप उसको स्प्रेड आउट करें, ताकि जो जेंडर सेंसिटिविटी वाली चीज है या जो क्वालिटी टीचिंग लर्निंग मटीरियल है अलग अलग लैंग्वेजेस में जो आपने बनाया है, तो उन चीजों के लिए आप लोगों को अवेयर करें, तो वो एक आउटपुट जो है वो हमें बेटर निकल के आए। ओके, सो हमें इनिशिएट करना है इस नेटवर्किंग को। जैसे बहुत बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज की ऐसे नेटवर्किंग होती है ना, इलेक्शन के टाइम पे आपको उन्हीं की चीजें दिख रही होती हैं, चाहे आप कुछ भी खोल लो, कोई भी सोशल मीडिया ऐप खोल लो, तो वहां पे आपको उनका प्रमोशन दिख रहा होता है। आप बाहर निकल के, घर से बाहर निकल के आंखें खोलोगे तो उनका प्रमोशन नजर आ रहा होता है। सो वो वो जो प्रमोशन है ना, वो एक तरीके से आपको बार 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 अवेयर करवाने के लिए कि हमें वोट दीजिए, हमें वोट दीजिए।
सेम चीज यहाँ पे करनी है हमें कि हमें बेटर तरीके से नेटवर्किंग करनी है अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के बीच में, ताकि वो बेटर तरीके से अवेयर कर पाए। To gear the entire education system to play a positive interventionist role to enhance self-esteem, self-confidence, किसका, women का या girls का। एक positive self image बनानी है, वो वही positive image की बात हमने महिला सामख्य में भी की थी। सो, एक entire education system ही हमें ऐसा बनाना है जो कि एक positive role play करे। जेंडर स्टीरियोटाइप्स को हमें ब्रेक करना है, एंश्योरिंग that the content या जो प्रोसेस है education का वो सेंसिटिव टू जेंडर कंसर्न, और उसी के बेसिस पे हम ये सारा का सारा वो कर रहे हैं कि हमें चीजों को, मतलब वो जेंडर बेस पे जो स्टीरियोटाइप्स है ना वो रोकने हैं, पहले उनको तोड़ना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर ये बोला जा रहा है कि लड़की हो तो आप घर पे खाना ही बनाओगी, तो ये स्टीरियोटाइप्स जो कि धीरे धीरे ब्रेक हो रहे हैं हम बोल सकते हैं, बट मेजर लेवल पे नहीं हो रहे हैं कि हम बिल्कुल ऐसे खुल के ओपनली ऐसे डिक्लेयर कर पाए कि भाई जेंडर स्टीरियोटाइप है ही नहीं चीजें। सो वो मेजोरिटी बेसिस पे अभी भी नहीं है। Then further to provide coordinated efforts to ensure necessary support services, यानी कि आपको एफर्ट्स जो है वो कोऑर्डिनेटेड वे में करने हैं, सब लोगों को मिलजुल के करने हैं ताकि आप गर्ल्स का पार्टिसिपेशन और उसके बाद उनकी परफॉर्मेंस जो है एलिमेंट्री education के लेवल पे एनहेंस कर सके। टू बिल्ड कम्युनिटी सपोर्ट, किसके लिए, गर्ल्स education के लिए, तो कम्युनिटी को इंक्लूड करना है, एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट जो है वो गर्ल education के लिए प्रोवाइड करना है। कौन प्रोवाइड करेगा, स्कूल करेगा, बट कम्युनिटी और होम का इक्वल पार्टिसिपेशन जो है इसमें जरूरी है। To ensure that girls get good quality education at elementary level, यही एक अल्टीमेट मुद्दा है हमारा, इसी पे मेजर फोकस है। घूम फिर के सारे पॉइंट्स आपको इसी की तरफ जो है पॉइंट आउट करते हुए नजर आएंगे कि हमें गुड क्वालिटी education प्रोवाइड करनी है एलिमेंट्री लेवल पे। अब इसकी इंप्लीमेंटेशन स्ट्रेटजी में इन्होंने बहुत डिटेल में बहुत अच्छे से बता रखा है, स्टेट लेवल पे क्या होगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे क्या होगा, डिस्ट्रिक्ट में सब डिस्ट्रिक्ट बोल लें या ब्लॉक लेवल पे कोर ग्रुप बनाया जाएगा, वो क्या काम करेगा। सो वो उतनी डिटेल में जाने की अपने को जरूरत है नहीं, बट हाँ ये पता हो कि एक नेशनल सपोर्ट ग्रुप, सो एक जो है महिला सामख्य प्रोग्राम के अंडर ही एक नेशनल रिसोर्स ग्रुप ऑलरेडी बनाया गया ताकि रिसोर्सेज बेटर तरीके से प्रोवाइड किए जा सके, तो उसको वो यहाँ पर भी कंसर्न्ड इश्यूज पे काम करेगा, नेशनल सपोर्ट ग्रुप की तरह यहाँ पे काम करेगा, ठीक है। Then इन्होंने कुछ एक कंपोनेंट्स दिए हैं गर्ल education प्रोग्राम के, उनमें से सबसे बेटर और सबसे अच्छी चीज जो आपको पता होनी चाहिए वो है model cluster schools M C S। पहली बात तो इसकी फुल फॉर्म पता हो, ये गर्ल्स के लिए रहेंगे, एक model girl child friendly school जो है ये रहेगा क्लस्टर लेवल पे, ओके। तो ये सिलेक्टेड ऑल सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट या ब्लॉक्स में शुरू किया जाएगा, जहां पर भी ये जो N P E G E L वाली स्कीम लागू की गई है, जहां पे ये स्कीम ऑपरेशनल है वहां पे ये क्लस्टर स्कूल्स खोले जाएंगे। अ क्लस्टर, ये पहले की बात हो रही है, ठीक है, टू थाउजेंड थ्री की, but obviously you should know about this scheme, that's why we are talking about it. So cluster जो है वो क्या होगा, पांच से दस विलेज का होगा, यानी पांच से दस विलेज को मिला के एक क्लस्टर बन गया और हर एक ब्लॉक में ऐसे आठ से दस क्लस्टर होंगे।
यानी आठ से दस क्लस्टर, मतलब अगर एक में पांच से दस हैं तो आठ पंजे चालीस और दस मतलब वो है कि अबव फिफ्टी आपके पास ऑलरेडी क्या है, विलेजेस होने जरूरी हैं, ताकि एक एक में अगर दस विलेज हैं तो आठ में कितने हो गए, अस्सी विलेज हो गए। ओके, सो अस्सी से लेके सौ तक विलेज आपके पास हो अगर मैं एवरेज लगा के चलूं तो। Okay, this girl child friendly infrastructure will be used by all the schools in the cluster by rotation. So ये जो चीज हमने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया ना, ये स्कूल्स जो है वो रोटेशन वाइज इस क्लस्टर का इस्तेमाल करेंगे। ये जो आपका मॉडल क्लस्टर स्कूल है इसका इस्तेमाल करेंगे। इसमें फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी in terms of teaching learning equipment, books और अदर इक्विपमेंट्स या गेम्स, तो वो सारी चीजें यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी। सो मॉडल क्लस्टर स्कूल्स जो है रहेंगे। अगर ओवरऑल फाइनेंशियल नॉर्म्स की बात करें npegel के अंडर, तो सबसे पहले तो सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव का रेशियो था कि सेवेंटी फाइव परसेंट जो खर्चा होगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, ट्वेंटी फाइव परसेंट जो अपनी स्टेट गवर्नमेंट देगी, बट इसको रीअरेंज किया गया कब, टेंथ प्लान के अंडर। तो जो अपने बारह फाइव ईयर प्लान है उसमें से जो टेंथ प्लान था उसमें फिफ्टी फिफ्टी कर दिया गया इसको कि फिफ्टी परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट और फिफ्टी परसेंट स्टेट गवर्नमेंट। अच्छा, ये दोनों हिस्सेदार बन रही हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट भी काफी जो है बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही है education में। अब आप मुझे ये बता दीजिएगा कमेंट करके, अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान हो, नहीं है तो सर्च करके बता दीजिएगा, क्योंकि आप टाइप करेंगे लिखेंगे तो आपको याद रहेंगी वो चीजें कि अच्छा आपको ध्यान था। ये जो आपका education की हमने बात की है और खर्चे की बात की है, सो education कौन सी लिस्ट में आता है? तीन लिस्ट हैं अपने पास, एक है स्टेट लिस्ट, एक है यूनियन लिस्ट, एक है कॉन्करेंट लिस्ट। तो इन तीनों लिस्ट में से कहां पर education स्टैंड करता है वो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा। एंड एक और चीज बताइएगा कि ओरिजिनली जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था तब education कौन सी लिस्ट में था, अब कौन सी में है और कब जो है ये दूसरी लिस्ट में शिफ्ट हुआ। ओके, सो ये असिस्टेंस का हमने बात कर ली। Then further और कमेटीज बनाई जाएंगी ताकि बेटर तरीके से कमिटमेंट्स के ऊपर काम किया जा सके। प्रोविजन जो है npegel के लिए वो भी एडिशन रहेंगे, जो प्रोविजन ऑलरेडी बनाए गए यानी सर्व शिक्षा अभियान के अंडर जो चीजें हैं वो तो होंगी ही गर्ल्स के लिए, उसके अलावा जो है ये फर्दर और काम करेंगे npegel वाला प्रोग्राम। ओके, जो सर्व शिक्षा अभियान की सोसाइटी है वो इंश्योर करेगी कि कोई डुप्लीकेशन ना हो एक्टिविटीज का जो इस प्रोग्राम में, मतलब बेसिकली वही प्रोग्राम में वही एक्टिविटी हमने सर्व शिक्षा अभियान में भी डाल रखी थी, वही हमने npegel में डाल दी, तो फिर क्या ही फायदा हुआ ना अलग अलग प्रोग्राम का। तो जो सर्व शिक्षा अभियान में है वो चीजें तो चलेंगी वैसे की वैसी, और यही इसकी जो सोसाइटी है वो ये इंश्योर करेगी कि ये यही एक्टिविटीज रिपीटेडली जो है वो npegel में ना हो, उसमें कुछ अलग एक्टिविटीज करवाई जाए जिससे गर्ल education जो है उसके ऊपर फोकस जा सके। दो हज़ार चार और पांच से अगर हम बात करें तो ये स्टेट जो है वो क्या करेगा, एक सब प्लान प्रिपेयर करेगा जो कि किसका पार्ट होगा, सर्व शिक्षा अभियान का, और डिस्ट्रिक्ट ये जो आपका है डिस्ट्रिक्ट एलिमेंट्री education प्लान का, बट फिर भी एक डिस्टिंक्ट कंपोनेंट होगा। तो ये बात ध्यान रखने वाली है कि सर्व शिक्षा अभियान के अंडर ही हो रहा है काम तो देखा जाए तो, बट डिस्टिंक्ट कंपोनेंट, तो ये एक अलग कंपोनेंट है ताकि इसके ऊपर फोकस किया जा सके। ओके, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो डायरेक्टली रिलीज करेगी फंड कहाँ पे, सर्व शिक्षा अभियान स्टेट इंप्लीमेंटेशन सोसाइटी के पास, वो रिलीज करेंगे ये सारे के सारे फंड, it's share किसके पास, तो ये स्टेट इंप्लीमेंटेशन सोसाइटी के पास रिलीज कर देंगे कि कितना शेयर है, क्या चीजें हैं, क्या फंडिंग है। सो वो सारी चीजें यहाँ पर रहेंगी। स्टेट में जहां पे महिला सामख्य जो है वो इंप्लीमेंटेड नहीं है और इस scheme, implementation of this scheme will be through a sub unit जिसको हम बोलेंगे जेंडर यूनिट, किसकी, सर्व शिक्षा अभियान सोसाइटी की। यानी जहां पर महिला सामख्य है वहां पर तो जो है वो फंड्स कहां रिलीज किए जाएंगे, पहले महिला सामख्य सोसाइटी को, ताकि वो आगे मेंटेन करे इन एक्टिविटीज को। बट जहां पे महिला सामख्य नहीं है, वो सोसाइटी उस स्टेट में या उस जगह पे अवेलेबल नहीं है, तो ये स्कीम जो है सर्व शिक्षा अभियान सोसाइटी के अंडर एक और यूनिट बनाई जाएगी जिसको हम जेंडर यूनिट बोलेंगे। Okay, state society should open a separate savings bank account, किसके लिए, इनके फंड्स को ऑपरेट करने के लिए। तो आप एक सेविंग्स बैंक अकाउंट खोलिए, उसमें फंड्स आपके आएंगे और वहां से आप जो है फिर खर्चा करेंगे और चीजों को बैलेंस करेंगे, जो भी आपने एक्टिविटीज प्लान की हैं उन सबको करेंगे पूरा। ठीक है जी। सो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको ये जो N P E G E L है ये समझ आया होगा, कुछ अलग, थोड़ी सी अलग चीजें या स्पेसिफिकली हमने अलग क्यों किया इन चीजों को, उस पे फोकस इसका था पूरा का पूरा। फिर भी कुछ समझ नहीं आया हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। This was all about today. Thank you so much for watching. Be happy, keep smiling, subscribe to Inculcate Learning because it is absolutely free and be consistent in your efforts.